Hello friends, welcome back to my YouTube channel Commerce And BBA Classes. आज की वीडियो में हम Residential Status के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले देखते हैं Residential Status क्या होता है। Residential Status Individual के पीरियड ऑफ स्टे पर डिपेंड करता है कि इंडिविजुअल पिछले साल इंडिया में कितने टाइम पीरियड के लिए था। और अगर हम कंपनी और एचयूएफ की बात करें तो उस केस में हम उसके बिजनेस का मैनेजमेंट और कंट्रोल का टाइम पीरियड देखते हैं। अब हम देखेंगे इंडिविजुअल का Residential Status कैसे डिटरमाइन किया जाता है। इंडिविजुअल रेजिडेंट भी हो सकता है और नॉन रेजिडेंट भी हो सकता है। रेजिडेंट फर्दर दो कैटेगरीज में डिवाइड होता है, ऑर्डिनरी रेजिडेंट और non ordinary resident. Ordinary resident को ओआर कहते हैं और नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट को एनओआर कहते हैं। अब मैं आपको Basic Conditions और Additional Conditions के बारे में बताऊंगा, जिससे हमें पता चलेगा कि इंडिविजुअल रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है। हमारी फर्स्ट बेसिक कंडीशन है कि असेसी प्रीवियस ईयर में कम से कम 182 डेज या उससे ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए इंडिया में रहा हो। और अगर असेसी फर्स्ट बेसिक कंडीशन को फुलफिल नहीं करता तो हम सेकंड बेसिक कंडीशन को देखते हैं। हमारी सेकंड बेसिक कंडीशन आती है कि असेसी प्रीवियस ईयर में कम से कम 60 डेज़ के लिए या उससे ज़्यादा टाइम पीरियड के लिए इंडिया में रहा हो और साथ साथ असेसी प्रीवियस ईयर को छोड़कर उससे पहले वाले 4 इयर्स में कम से कम 365 डेज़ के लिए इंडिया में रहा हो, क्योंकि बेसिक कंडीशन में लिखा हुआ है immediately preceding the previous year. इसका मतलब होता है कि प्रीवियस ईयर को छोड़कर उससे पहले के 4 इयर्स में असेसी 365 डेज़ के लिए इंडिया में रहा हो। अब इस कंडीशन को मैं एक एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। जैसे हमारा प्रीवियस ईयर था 2020-21, तो प्रीवियस ईयर में तो असेसी 60 डेज़ के लिए इंडिया में रहा हो और उससे पहले के 4 ईयर्स थे 2019-20, 2018-19, 2017-18 और 2016-17। उन 4 ईयर्स में असेसी 365 डेज़ के लिए इंडिया में रहा हो। अब हम Additional Conditions के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट एडिशनल कंडीशन है कि असेसी पिछले साल को छोड़कर उससे पहले के 10 साल में कम से कम 2 साल इंडिया का रेजिडेंट होना चाहिए। हमारा प्रीवियस ईयर है 2020-21 और ये है उससे पहले के 10 साल। प्रीवियस ईयर को छोड़कर उससे पहले के 10 सालों में इंडिविजुअल कोई भी 2 साल इंडिया का रेजिडेंट होना चाहिए।
और हमारी सेकंड Additional Condition आती है कि असेसी पिछले साल को छोड़कर उससे पहले वाले सात सालों में कम से कम 730 दिन इंडिया में रहा हो। हमारा प्रीवियस ईयर है 2020-21। प्रीवियस ईयर को छोड़कर उससे पहले के सात साल में असेसी कम से कम 730 दिन इंडिया में रहा हो। अब हम देखेंगे कि हमें कैसे पता चलेगा कि इंडिविजुअल ऑर्डिनरी रेजिडेंट है, नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट है या नॉन रेजिडेंट है। अगर इंडिविजुअल दोनों बेसिक कंडीशन में से कोई एक बेसिक कंडीशन को फुलफिल करता है और साथ साथ वो दोनों Additional Conditions को भी फुलफिल करता है तो उसे हम आर ओ आर कहते हैं। और अगर इंडिविजुअल दोनों बेसिक कंडीशन में से कोई एक बेसिक कंडीशन को फुलफिल करता है लेकिन वो कोई भी Additional Condition को फुलफिल नहीं करता तो उसे हम आर एन ओ आर कहते हैं। और अगर इंडिविजुअल कोई भी बेसिक कंडीशन फुलफिल नहीं करता तो हम कोई भी Additional Condition नहीं देखते और उस इंडिविजुअल को एन आर कहते हैं। अब मैं आपको इंडिविजुअल के कुछ Exceptions के बारे में बताऊंगा जिसमें हमें खाली फर्स्ट बेसिक कंडीशन को फुलफिल करना पड़ता है। और हमारी फर्स्ट बेसिक कंडीशन थी कि असेसी प्रीवियस ईयर में कम से कम 182 डेज़ या उससे ज़्यादा दिन के लिए इंडिया में होना चाहिए।
हमारा फर्स्ट एक्सेप्शन है अगर असेसी इंडिया का सिटीज़न है लेकिन वो प्रीवियस ईयर में इंडिया को छोड़ देता है। किस पर्पज़ से छोड़ देता है? अगर उसे इंडिया के बाहर किसी भी कंट्री में एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है या वो इंडियन शिप का क्रू मेंबर होता है तो इस केस में हम खाली फर्स्ट बेसिक कंडीशन को फुलफिल करते हैं। और हमारा सेकंड एक्सेप्शन है कि असेसी सिटीज़न है इंडिया का या वो इंडियन ओरिजिन से है, यानी वो इंडिया में बॉर्न हुआ है लेकिन वो इंडिया से बाहर रहता है, लेकिन वो प्रीवियस ईयर में किसी भी रीज़न से इंडिया में विज़िट करता है तो उस केस में भी हम खाली फर्स्ट बेसिक कंडीशन को फुलफिल करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे like, share और मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching my video.